नमस्कार दोस्तों, StudyIQ पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, madhya pradesh के कैबिनेट के द्वारा एक नए बिल को मंजूरी दे दी गई है और ये आने वाले दिनों में जब madhya pradesh का विधानसभा का सेशन होगा तब इस बिल को वहां पे पेश किया जाएगा, सो that इस बिल को एक कानून में तब्दील किया जाए। नाउ madhya pradesh में ऑलरेडी इस बिल के पहले भी एक madhya pradesh धर्म स्वतंत्रता अधिनियम 1968 के नाम से एक कानून लागू हो रखा है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि क्या वजह थी कि उस बिल को रिप्लेस करते हुए, उस कानून को रिप्लेस करते हुए एक नया बिल सामने लाया गया है। ऑल्सो बात की जाएगी कि ये वाला जो पूरा का पूरा बिल है इसके नए प्रावधान क्या हैं, इसमें क्या-क्या पनिशमेंट्स दी गई हैं, किस किस बेसिस पे परिभाषा दी गई है कि रिलीजियस कन्वर्जन, धार्मिक रूपांतरण किसे माना जाएगा। एंड ऑल्सो अंत में बात की जाएगी कि किस तरीके से ये जो यूपी का अध्यादेश जो कि पिछले महीने लागू किया गया था उसके साथ तुलना में किस तरीके से रहता है। चलिए स्टार्ट करते हैं, बहुत सारी चीज़ें आपको जानने को मिलेगी। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की या फिर मेरे अन्य लेक्चर्स की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ ऐप को डाउनलोड कर लीजिए फ्रॉम द गूगल प्ले स्टोर, और ऐप पे फिलहाल चल रही है द ईयर एंड सेल, जिसके चलते आपको सभी कोर्सेज के ऊपर कुछ एक्स्ट्रा डिस्काउंट अवेलेबल करवाया जा रहा है। यदि आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, do consider to buy this course, UPSC past year prelims discussion course. All right, so जैसा कि आप देख सकते हैं ये आज सुबह की ही बात है, दिसंबर 26, और आज सैटरडे को एक स्पेशल मीटिंग बुलाई गई थी। शिवराज सिंह चौहान ने अपने कैबिनेट की मीटिंग बुलाई जिसमें उन्होंने madhya pradesh धर्म स्वतंत्रता अधिनियम 2020 को, जिसको अंग्रेजी में कहें तो freedom of religion bill 2020 को अपनी मंजूरी दे दी है। मंजूरी कहने का मतलब कि इन्होंने अपने कैबिनेट से क्लियर कर दिया है। इसके बाद ये बिल आगे जाके असेंबली में पेश किया जाएगा। खैर, यहाँ पर सबसे पहले एमपी के पास ऐसा एक कानून काफ़ी लंबे समय से लागू हो रखा है। जैसा कि आप देख सकते हैं द एमपी धर्म स्वतंत्रता अधिनियम 1968 ये ऑलरेडी लागू हो चुका है। यदि आप इसके बारे में ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो इसका आप अलग से बेयर एक्ट पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं समझता हूं क्योंकि अब नया कानून ऑलमोस्ट आने वाला है तो इस कानून का अब कोई ज़्यादा मतलब रह नहीं गया है। खैर, a similar law was already present in the state, this law will be replaced. अब जो नया कानून है पुराने लॉ को रिप्लेस कर देगा, उसको पहले रिपील करेगा फिर उसको रिप्लेस करेगा अपने नए कानून के साथ। क्यों ये पुराने कानून को ख़त्म करने की बात की जा रही थी? क्योंकि माना जा रहा था कि जो पुराना कानून था वो इनइफेक्टिव था, वो अपने काम को सही से नहीं कर पा रहा था और जो आज की परिस्थितियां हैं, जो वर्तमान परिस्थितियां हैं, उनमें वो अच्छे से काम नहीं कर पा रहा था। मोर इंपॉर्टेंटली, उसमें जो परिभाषाएं दी गई थी धार्मिक रूपांतरण को लेके वो इनसफिशिएंट थी, वो इनएडिक्वेट थी, जिसके चलते यदि कोई जोर ज़बरदस्ती से किसी का रूपांतरण करता था तो उसको रोकना मुश्किल हो चुका था। ऑल्सो ये एक तो पहली बात ये कि डेफिनेशंस में कमी थी, दूसरी बात ये भी कि जो नया बिल है इसमें जो पनिशमेंट्स, जो सज़ाएं दी गई हैं वो और भी ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं और भी ज़्यादा स्ट्रिंजेंट हैं और जो जुर्माने लगाए गए हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिए गए हैं जो भी इस पर्टिकुलर बिल की पालना नहीं करेगा। ठीक है, अब directly coming to the bill, सबसे पहले तो जो ये वाला बिल है, सो विधेयक धार्मिक रूपांतरण के लिए गलत बयानी, ठीक है, खरीद, धमकी, बल, अनुचित प्रभाव, जबरदस्ती विवाह या किसी भी धोखाधड़ी के साधनों के उपयोग पर प्रतिबंध लगाता है। एक बार दोबारा से आपको बता दूं किन किन चीज़ों का इसके ऊपर प्रतिबंध लगाया गया है। गलत बयानी यानी कि मिसरिप्रेजेंटेशन, एल्योरमेंट यानी कि खरीद, किसी को आप बेसिकली पैसे दे के बोलें कि आप इस धर्म में आ जाएं तो आपको हम इतने पैसे दे देंगे, धमकी, थ्रेट, किसी को डरावा देना, अनुचित प्रभाव, अनड्यू इन्फ्लुएंस के थ्रू, ज़बरदस्ती यानी कि फोर्स, कोवर्जन, ठीक है, उसके बाद मैरिज यानी कि विवाह, सबसे इंपॉर्टेंट ये भी फैक्टर आता है कि विवाह से भी या फिर किसी भी फ्रॉडुलेंट मीन से, किसी भी धोखाधड़ी से अगर आप किसी भी इंसान का धर्म चेंज करवाने की कोशिश करते हैं तो आपके ऊपर ये बिल लागू होगा और जो भी इसमें सज़ा दी गई है वो आपके ऊपर लागू होगी। ऑल्सो ये वाला जो बिल है ये बार करता है द यूज़ ऑफ एब्यूज़ और कॉन्स्पिरेसी फॉर रिलीजियस कन्वर्जन, यानी कि ये धार्मिक रूपांतरण के लिए दुरुपयोग या साजिश के उपयोग को भी रोकता है। ठीक है, फर्दर अब सवाल ये आता है कि आपने कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ा होगा, आपने अपनी पॉलिटी की तैयारी में पढ़ा होगा कि what about the fundamental rights, जो मौलिक अधिकार हमें हमारे संविधान ने दिए हैं, आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक यहाँ पे दिया गया है कि कोई भी इंसान अपना धर्म कोई भी रख सकता है, जब चाहे वो बदल सकता है एंड सो ऑन। सो क्या वो यहाँ पे इसके साथ कॉन्ट्रडिक्शन नहीं होगी? तो जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सबसे पहले तो a person can still convert to another religion voluntarily, अगर उसका मन है, अगर उसकी इच्छा है तो वो दूसरे धर्म में अपने आप को कन्वर्ट कर सकता है। लेकिन इसमें एक चीज़ ऐड कर दी गई है। होगा क्या कि अगर उसको कन्वर्ट करना है, ठीक है, वो अपनी फ्री विल के अनुसार कन्वर्ट कर सकता है, लेकिन जिस भी प्रीस्ट से, जिस भी पुजारी से वो कन्वर्ट करवाना चाहता है, उस प्रीस्ट को यहाँ पे नोटिस देना होगा टू द डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर कम से कम 60 दिन पहले, before the intended date of conversion. So मान लीजिए किसी इंसान को 31 दिसंबर 2020 को अपना धर्म चेंज करना है, उस केस में उसको कम से कम 2 महीने पहले यानी कि 31 अक्टूबर से पहले पहले एक लिखित में नोटिस देना होगा। किसको? इंसान को नहीं, प्रीस्ट को। जो भी प्रीस्ट उसकी कन्वर्जन कर रहा है उस प्रीस्ट के ऊपर जिम्मेदारी दी गई है कि नोटिस आपको देना होगा, इंसान नोटिस यहाँ पे नहीं देगा। कितने दिन पहले? 60 दिन पहले नोटिस देना होगा। अगर मान लीजिए ये नोटिस नहीं दिया जाता है या फिर मान लीजिए जो भी यहाँ पे चीज़ें दी गई हैं ऐसा कुछ भी करके किसी का धार्मिक रूपांतरण हो रहा है, उस केस में जो सज़ा तय की गई है वो क्या है? अगर मान लीजिए प्रीस्ट ने इन्फॉर्म करने से मना कर दिया या फिर प्रीस्ट इन्फॉर्म करना भूल जाते हैं, किसी भी केस में 60 दिन पहले इन्फॉर्म नहीं करते हैं, तो प्रीस्ट को जेल में डाल दिया जाएगा 3 से 5 साल के लिए और जुर्माना भी होगा 50,000 रुपये का।
अगर कोई इंसान यहाँ पे जो भी इंसान जो रिलीजियस कन्वर्जन कर रहा है, अगर वो प्रोसीजर के अनुसार नहीं चलता है, उसको भी जेल फेस करनी पड़ेगी एक से पाँच साल के लिए, और कम से कम जो उसके ऊपर जुर्माना होगा वो भी पच्चीस हज़ार का होगा। जुर्माने यहाँ पे ख़त्म नहीं होते, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर मामले में परिवर्तित होने पर कोई भी मान लीजिए नाबालिग है, यानी कि कोई माइनर है, ठीक है, उसके बाद कोई महिला है, कोई वुमेन है, कोई अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति यानी कि शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब के कम्युनिटी को बिलोंग करता है, उस केस में जो न्यूनतम सज़ा तय की गई है वो दो साल की है और साथ में पचास हज़ार रुपये का जुर्माना भी न्यूनतम तय किया गया है और ये दो साल की सज़ा बढ़ा करके दस साल तक की सज़ा भी हो सकती है। सो एज़ कंपेयर टू जो यहाँ पे दी गई थी उसके कंपैरिजन में ज़्यादा स्ट्रिक्ट पनिशमेंट्स दी गई हैं अगर जिसका परिवर्तन हो रहा है वो नाबालिग है, महिला है या फिर शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब को बिलोंग करता है। फर्दर पर्टिकुलर कुछ क्राइम्स को आइडेंटिफाई करते हुए ये भी कहा गया है कि जो लोग यहाँ पे मिसरिप्रेजेंटेशन का इस्तेमाल करते हैं, गलत बयानी का इस्तेमाल करते हैं, या इसका मतलब क्या है कि मान लीजिए कोई इंसान आपका दोस्त बनता है, ठीक है, अपने आप को बताता है कि मैं इस रिलीजन को बिलोंग करता हूँ और उसके बाद आपका रूपांतरण करवाने की कोशिश करता है, उस इंसान के ऊपर भी जेल टर्म होगी कम से कम तीन से दस साल की, along with a minimum penalty of पचास हज़ार। सो ये चीज़ें आजकल काफ़ी बढ़ चुकी हैं, स्पेशली सोशल मीडिया के चलते, जिस पे लोग किसी और को बिफ्रेंड करते हैं, पहले उससे दोस्ती करते हैं ये बोलकर कि मैं इस रिलीजन को बिलोंग करता हूँ, उसके बाद उस इंसान को भी वहाँ पे एल्योर करने की कोशिश करते हैं और सो that उसका धर्म वो बदला सकें। सेकेंडली, अगर मास कन्वर्जन हो रही है, यानी कि अगर एक से अधिक इंसान इंसानों का रूपांतरण हो रहा है with two और sorry not one not one or more with two or more people, तो उस केस में जो जेल टर्म होगा वो भी पाँच से दस साल का होगा, मिनिमम पेनल्टी इसमें एक लाख है। सो मास कन्वर्जन तो डेफिनेटली हाईएस्ट पेनल्टी अट्रैक्ट कर रहा है इस पर्टिकुलर कानून के तहत। ऑल्सो रिपीट ऑफेंडर्स, यानी कि एक इंसान जिसको एक बार सज़ा हो चुकी है, उसके बाद वो जेल से बरी हो चुका है, उसके बाद जाकर उसने फिर से वही चीज़ दोबारा से करी, तो उसके ऊपर जो जेल टर्म है वो भी बढ़ा करके पाँच से दस साल की रखी गई है। कोई भी रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी धार्मिक संगठन अगर ऐसा है जो कि धोखाधड़ी से या फिर ज़ोर ज़बरदस्ती से रूपांतरण करवाने में लगा हुआ है, उनका पंजीकरण यहाँ पे रद्द किया जाएगा। ठीक है, रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन किसी भी रिलीजन को बिलोंग कर सकती है, लेकिन अगर फोर्स कन्वर्जन हो रहा है तो उस केस में उनका पंजीकरण रद्द किया जाएगा। अब कौन-कौन इंसान है जो कि इसके अंडर रजिस्टर कर सकते हैं, इसमें एक इंटरेस्टिंग चीज़ ऐड कर दी गई है। जो आपका उन्नीस सौ अड़सठ का कानून था उसमें क्या था कि जिस इंसान का बदलाव हुआ है, रूपांतरण हुआ है, या फिर उसके जो माँ बाप हैं या उसके जो भाई बहन हैं वो जाके रिपोर्ट कर सकते हैं कहाँ पे, पुलिस स्टेशन में। ये चीज़ तो अभी भी दी गई है, ठीक है, वो अपने सबसे नज़दीकी पुलिस स्टेशन में जाके रिपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन जो नया कानून है इसमें एक नई चीज़ ऐड कर दी गई है कि जिस इंसान का रूपांतरण हुआ है उसका कोई गार्डियन हो या फिर कोई कस्टोडियन हो, वो लोकल कोर्ट में जाके कंप्लेंट दर्ज कर सकता है, फिर कोर्ट उसको ऑर्डर दे देगी जिसके चलते वो वाला केस पुलिस स्टेशन में दर्ज हो सकता है।
सो, यहाँ पर दो अच्छी चीज़ें, दो नई चीज़ें कर दी गई हैं कि गार्डियन और कस्टोडियन भी आपका जाकर के कोर्ट में अप्रोच कर सकता है and at the same time वो, अ, पुलिस को फिलहाल बाईपास करते हुए कंप्लेंट ऑर्डर लेके फिर पुलिस के पास जा सकता है, ठीक है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट जिसका आप सभी लोग वेट कर रहे थे, what if a marriage takes place in contravention of the new law. अगर कोई विवाह होता है जो कि इस कानून के दिए गए प्रावधानों के साथ, अ, मैच नहीं करता है, उस केस में यहाँ पे सबसे पहले तो जो लोग इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकते हैं। इस तरह के विवाद को नए कानून के तहत रद्द कर दिया जाएगा। The marriage will be declared null and void, ठीक है। उसके बाद अगर मान लीजिए मैरिज में कोई बच्चे पैदा हो चुके हैं, इस तरह की शादी से पैदा हुए बच्चे को अपने पिता का, पिता की संपत्ति पर पूरा अधिकार होगा। ऑल्सो विवाह के अशक्त और शून्य होने के बाद, यानी कि नल एंड वॉइड होने के बाद, महिला और बच्चे जो हैं दोनों ही पिता से रखर, अ, रखरखाव, रखरखाव यानी कि मेंटेनेंस प्राप्त करने के हकदार होंगे, जिसको आप एलिमोनी भी बोल सकते हैं या फिर कुछ भी बोल सकते हैं। सो मेंटेनेंस जो है वो अपने बच्चों को और महिला को देने के लिए बाध्य होगा वो पुरुष, अगर उसने इस पर्टिकुलर कानून की पालना ना करते हुए विवाह किया है। तो मैरिज को तो नल एंड वॉइड डिक्लेयर किया ही जाएगा, प्लस उसके ऊपर फाइनेंशियल प्रेशर भी आएगा अपने बच्चों और अपनी वाइफ को यहाँ पे प्रोवाइड करने के लिए। ऑल्सो एक फैमिली कोर्ट को एम्पावर किया जाएगा, एक पारिवारिक न्यायालय जो होता है उसको सशक्त बनाया जाएगा, सो that इस पर्टिकुलर कानून के लिए, सो that अगर कोई मैरिज ऐसी होती है तो उसको अशक्त और शून्य डिक्लेयर किया जाए, घोषित किया जाए, ठीक है। इन्वेस्टिगेशन कौन करेगा? देखिए इस चीज़ में ये भी आपको जानना ज़रूरी है कि जो इसमें जो भी ऑफेंस होंगे, जो भी इसमें आप अपराध होंगे वो संज्ञेय होंगे। संज्ञेय यानी कि वो होंगे कॉग्निजेबल। कॉग्निजेबल का मतलब होता है arrest without warrant. Police officer without warrant आपको अरेस्ट कर सकता है। और नॉन बेलेबल भी होंगे, गैर जमानती होंगे, आपको उसमें जमानत नहीं मिलेगी, केवल जज के पास ये पावर रहेगी कि वो अपने हिसाब से आपको जमानत दे सकता है, ठीक है। उसके बाद इन्वेस्टिगेशन कौन कर सकता है, तो इन्वेस्टिगेशन करने के लिए भी कम से कम जो रैंक होना चाहिए इंस्पेक्टर का वो सब इंस्पेक्टर का होना चाहिए, एसआई का रैंक होना चाहिए, it should be of the local police station, ठीक है। एसआई यानी कि 2 स्टार जो सब इंस्पेक्टर होता है वो यहाँ पे आपका आके इन्वेस्टिगेशन कर सकता है, जांच पड़ताल कर सकता है, ठीक है। Next, where will the case be heard. So इसमें आपकी जो सेशन कोर्ट है उसको सशक्त बनाया गया है ताकि वो इन सभी केसेस को सुन सकें। एंड मोर इंपॉर्टेंटली, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस स्लाइड में आपको जानना है, the burden of proving innocence lies on the accused. ये सबसे ज़्यादा खतरनाक चीज़ है, आरोपी पर निर्दोष साबित होने का बोझ होगा कि उसको खुद को साबित करना होगा कि वो निर्दोष है, ठीक है। So he will be assumed guilty until he proves himself innocent. So normally जो, नॉर्मली जो थंब रूल होता है लॉ में वो क्या होता है कि you are innocent until proven guilty, लेकिन इस केस में उल्टा है, you will be presumed guilty जब तक कि आप अपने आप को निर्दोष साबित नहीं कर देते हैं, ठीक है। एंड अगर हम कंपेयर करें with the UP bill, UP में आपको मालूम होगा पिछले महीने की बात है, यूपी में prohibition of unlawful religious conversion ordinance जो अध्यादेश पास किया गया था, उसके संदर्भ में इस कानून में एक सबसे बड़ी चीज़ जो अलग से सामने आती है वो ये है, यूपी वाले कानून में क्या था कि अगर आप अपना धर्म बदलना चाहते हैं तो आप अपनी फ्री विल से नहीं कर सकते हैं, बिकॉज आपको पहले डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को वहाँ पे इत्तला करना होगा, उनको बताना होगा कि मैं अपना धर्म बदलना चाहता हूँ। तो डीएम के पास पावर रहती थी कि उनको रिपोर्ट करेंगे, फिर वो वहाँ से मंजूरी देंगे। लेकिन इस केस में क्या है कि जैसा कि मैंने बताया था, इस केस में जो जिम्मेदारी आती है वो प्रीस्ट के ऊपर आती है। आप अपनी फ्री विल के अनुसार अपना धर्म बदल सकते हैं, लेकिन प्रीस्ट को जाके बोलेंगे, उसके बाद प्रीस्ट जो है उसको इन्फॉर्म करना ज़रूरी है कि वो आगे जाके जिला ऑफिशियल को जाके बताएगा कि जी ये वाला पर्टिकुलर इंसान अपना धर्म बदलना चाहता है, right. Now as I told you in the beginning, the bill is likely to be tabled in the Madhya Pradesh House जब इनका तीन दिन का स्पेशल सेशन होने वाला है जो कि आने वाले मंडे को शुरू होगा दिसंबर अट्ठाईस को। तब मोस्टली क्योंकि पॉसिबिलिटी है कि ये लोग ये पास हो जाएगा, but still we will wait and watch कि किस तरीके से जो विधानसभा है इसके ऊपर कामकाज करती है। इसी के साथ इस वीडियो को करता हूँ समाप्त। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.